बारिश का मौसम स्टार्ट हो चुका है और बहुत सारे लोग Cuttings उगाना चाहते हैं। काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास पौधे होते हैं जिनकी Cuttings लगाना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। काफ़ी सारे पौधे दोस्तों मैंने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश की है और आपको मैंने कुछ चीज़ें बताई हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है जानना, इसलिए वीडियो को ज़रूर देखिएगा और साथ में कमेंट भी ज़रूर करिएगा आपको कौन सा पौधा सबसे बढ़िया लगा और कौन से पौधे में आपको प्रॉब्लम आ रही है, उसका मैं आपको कमेंट में आंसर देने की ज़रूर कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले जो हमारे पास पौधा है इसका नाम ड्रेसिना मार्गिनाटा, ये ड्रेसिना की एक वैरायटी है दोस्तों और ये कटिंग से लगाना बहुत ही आसान है।
सेम ड्रेसिना कॉर्डिलाइन जो मैंने आपको दिखाया वैसे ही ग्रोथ होती है, 10-20 दिनों में इसकी रूटिंग स्टार्ट हो जाती है।
ये मैंने कुछ दिन पहले लगाई थी कटिंग और इसका अभी हम अपडेट देख लेते हैं। अपडेट में आप देख सकते हैं दोस्तों इसकी जो नई रूट्स हैं फ्रेशली अभी स्टार्ट हुई हैं। अभी मैं आपको पानी से निकाल कर रूट्स की ग्रोथ दिखा देता हूँ। रूट्स बहुत ज़्यादा हेल्दी आ रही हैं, जिससे हमें पता चलता है कि अभी हम इसको ट्रांसप्लांट करके एक नए पॉट में भी शिफ्ट कर सकते हैं। और ट्रांसप्लांट करने के बाद आपको कम से कम 7 दिनों के लिए इसको शेडी एरिया में रखना है और उसके बाद हम इनको सेमी शेडेड एरिया में जो शिफ्ट है वो कर सकते हैं, जिसके साथ जो इसकी ग्रोथ है वो बहुत बढ़िया होती रहेगी। उसके बाद दोस्तों हमारे पास डेविल्स बैकबोन। ये दोस्तों मेरा one of the favourite plant है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हार्डी है और इसको पानी की भी अगर कमी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर आप इस पौधे को लगाना चाहें, याद रखें कि इसकी जो कटिंग है आपको धूप में नहीं रखनी है, शेडी एरिया में रखनी है। और आपको मैं 15 दिनों बाद का अपडेट दिखा देता हूँ। ये मैंने 15 दिन पहले कुछ Cuttings लगा रखी थी, इसके पीछे मैंने इसकी प्रूनिंग की थी कि जिसके कारण बहुत सारी ब्रांचेज मेरे पास बच गई थी और उनको मैंने लगा दिया था।
हैं जिसके साथ जो स्टेम है वो जल्दी से रूटिंग स्टार्ट कर देगी।
और तीसरा प्लांट है हमारे पास विक्टोरिया प्लांट, जो one of the very best plant है।
जहाँ तक हमने पत्ते निकाले हैं उतना आपको जो स्टेम है मिट्टी में रखना है, 2 या 3 इंच आप देख सकते हो, और पानी डाल के सिर्फ यही काम है।
अगर आप लगाना चाहें बहुत ही ईजी टू ग्रो है। इसकी कटिंग सिंपली आपने कटिंग लेनी है और ऊपर से आपने अच्छे से मिट्टी में इसको लगा देना है।
और इसको आप शेडी एरिया।
और अभी इसका जो अपडेट है ये आपको 1 मंथ के बाद या 1.5 महीने बाद मिलेगा। इसमें आप देख सकते हो जो स्ट्रॉन्ग रूट सिस्टम डेवलप होना चालू हो गया है, इसलिए ये भी रिपोर्टिंग करने के लायक हो गया है। इसके लिए जो दोस्तों मिट्टी मैंने चुनी है उसमें मैंने 80% सैंडी सॉइल ली है, 20% मेरे पास जो कोकोपीट होती है वो ली है। और जहाँ से हमने दोस्तों इस पौधे को काटा था वहाँ से नए नए जो पौधे निकलने शुरू हो गए हैं। और नेक्स्ट वन प्लांट है सॉन्ग ऑफ इंडिया। ये भी बहुत ज़्यादा फेमस प्लांट है और इसको बहुत ज़्यादा आसानी से कटिंग से ग्रो कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो पहले से मैंने एक कट लगाया हुआ था और जिसके कारण नई ब्रांचेस उसमें भी आने लगी हैं और जो मेरा नया पौधा उसमें भी जो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रूट सिस्टम बनना शुरू हो गया है। इसको हम अभी नए गमले में ट्रांसप्लांट कर देंगे जो कुछ ही दिनों में बहुत अच्छे से ग्रो शुरू कर देगा और एज एन इंडिविजुअल प्लांट की शेप ले लेगा। इसलिए जो सॉन्ग ऑफ इंडिया का पौधा है ये भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है ड्रेसिना कॉर्डियन रिफ्लेक्सा। ये दोस्तों दूसरी वैरायटी है ड्रेसिना की। इसकी भी मैंने कटिंग पहले लगाई थी और आपको पहले भी वीडियो में मैंने दिखाई थी। इसकी कटिंग है जो मेरे यहाँ पे सिर्फ 10 दिन में बहुत अच्छे से रूट सिस्टम इसने चालू कर दिया था। आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इसकी रूट्स हैं। अभी हम इसको दोबारा से लगा देंगे। इंडिविजुअल पॉट में भी लगा सकते हैं, चाहे आप इसी पॉट में लगा दें। Dracaena one of the easiest है अगर आप इसको रूट करना चाहें। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है क्राइसेंथेमम, जिसको हम गुलदावरी भी कह देते हैं। जो क्राइसेंथेमम का पौधा है ये दोस्तों बहुत आसानी से लगाया जाने वाला पौधा है। इसके आपको सिर्फ जो प्लांट्स हैं वो सेव करके रखने हैं, क्योंकि काफ़ी लोग इसको नहीं रखते हैं। ये सारा साल चलने वाले पौधे होते हैं। अगर आप इनको सेव कर लोगे तो जुलाई में आप इसकी जो Cuttings हैं लगा लें, क्योंकि नर्सरी वाले भी जुलाई में ही इसकी Cuttings प्रिपेयर करते हैं, जो आपको जाके सितंबर में बहुत अच्छे से फूल भी देगी और इसमें बहुत सारे कलर्स आपको देखने को मिलेंगे। और इसी साथ हमारा नेक्स्ट वन प्लांट है, उसका नाम है कार्नेशन। कार्नेशन में भी बहुत बड़े-बड़े फूल आते हैं। आपने देखा होगा कि काफ़ी जगह पे ये कट फ्लावर भी यूज़ होते हैं, बहुत बड़े-बड़े जो इसके फूल होते हैं। अगर आप इसको लगाना चाहें इसकी स्मॉल Cuttings लें। और ये मेरा पौधा दो साल पुराना है। वही मैं आपको दोस्तों बताना चाहता हूँ कि अगर आप कोई पौधा लगाते हो तो उनको सेव ज़रूर करा करिए, क्योंकि नेक्स्ट सीज़न हम उससे बहुत सारे पौधे बना सकते हैं। और बारिश के मौसम के बाद या बारिश के मौसम में बहुत सारे जो पौधे हैं बहुत आसानी से लगने चालू हो जाते हैं। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है कोलियस। कोलियस में भी दोस्तों बहुत अच्छी जो आप देख सकते हो फॉइलेज आती है, बहुत सारे कलर्स इसमें आ जाते हैं। ये एज ए हेज प्लांट भी यूज़ किया जाता है। अगर आप सेमी शेडेड एरिया में ऐसे पौधे रखना चाहते हो जिसकी फॉइलेज बहुत ज़्यादा बड़ी है, उसके साथ आप कोलियस को पौधे को ऐड कर सकते हो। एक पौधे से आप बहुत सारे पौधे बना सकते हो और विद इन आप वन मंथ इसके दस से ग्यारह पौधे मिनिमम एक पौधे से बना सकते हो, अगर आपका जो पौधा है वो हेल्दी है। और अभी मैं आपको अपडेट भी दिखा देता हूँ जो मैंने इसी में लगाए हुए थे। मैंने अभी इसके बहुत सारे पौधे लगाने थे, मैंने इनकी Cuttings पहले ही लगा रखी थी और पाँच दिन बाद आप देख सकते हो इसका जो रूट सिस्टम है वो तैयार होना लग गया है। इससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रूट सिस्टम होता है इनका, क्योंकि अभी हालाँकि पाँच दिन हुए हैं इनको, इसलिए ज़्यादा रूट सिस्टम इसका अच्छे से नहीं दिख रहा है। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है विंका, जिसको हम सदाबहार के नाम से भी जानते हैं। ये दोस्तों मैं कटिंग से इसलिए ग्रो करता हूँ, मेरे पास पहले भी पौधे होते हैं, पर काफ़ी बार जब पौधे सूख जाते हैं या फंगस लग जाती है, जो इनकी Cuttings ग्रोन प्लांट्स होते हैं ये बहुत बढ़िया तरीके से चलना शुरू कर देते हैं। इसलिए आप इनको भी ज़रूर ग्रो कर लें। अगर आपके पौधे को फंगस लग जाती है, नीचे से जो पौधे को फंगस नहीं लगी है, ब्रांच को फंगस नहीं लगी है, उसकी आप कटिंग लगा दें और आपको दस पंद्रह दिन में इसमें रूटिंग बहुत अच्छे से आसानी से देखने को मिल जाएगी। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है अलमांडा। अलमांडा में दोस्तों बहुत अच्छे फूल आते हैं। मेरे पास ये पौधा दो चार साल पुराना है और इसके अगर आप देखोगे इसमें एक पौधा नहीं है, इसमें चार पौधे लगे हैं। वही कारण है मैंने इसकी Cuttings ग्रो करके रखी हैं, जिसके कारण बहुत सारे पौधे एक ही जो पॉट में लगे हुए हैं और बहुत अच्छे से ये फूल भी दे रहे हैं। इसकी भी छोटी-छोटी आपने Cuttings लेनी है। जो इसमें वाइट सब्सटेंस निकलता है उसको आप पहले पानी में पंद्रह मिनट कटिंग को रख सकते हैं अगर आप रखना चाहें, नहीं तो एज इट इज़ डायरेक्टली हम जो प्लांट को कटिंग को लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने Cuttings लगा दी हैं और विद इन फिफ्टीन डेज़ आपको इसका रिजल्ट भी मिल जाएगा।
और इसके साथ ही हमारा नेक्स्ट प्लांट है, उसका नाम है टेंगल हर्ट वाइन। ये एक तरह की बेल है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा ये one of the hardy plant है। अगर आप लगाना चाहें ये बहुत कम चांसेस होते हैं कि ये मर जाए, ये सर्वाइव करने में बहुत ज़्यादा हार्डी है। और अगर आप इसको लगाना चाहें, आप नॉर्मली आपने सिंपल एक पॉट लेना है, उसमें इसकी जो स्टेम है उसको पूरी तरह से बरी कर देना है और with in three to four days आप देखेंगे इसकी नई जड़ें आ जाएंगी और ये अपनी जो स्ट्रॉन्ग जो अपनी ब्रांचिंग है वो भी शुरू कर देगा। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है हाइबिस्कस, जिसको हम गुड़हल भी बोलते हैं। गुड़हल में दोस्तों जो ग्राफ्टेड हाइबिस्कस हैं वो अच्छे से नहीं लगते हैं, इंग्लिश जो हाइबिस्कस होते हैं। इसके लिए जो हमारे पास पुणे के हाइबिस्कस हैं उसकी आप कटिंग लगा सकते हैं या देसी गुड़हल है उसकी लगा सकते हैं, ये दोनों सक्सेसफुल जाती हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे जो बारिश के मौसम में इसकी टाइनी टाइनी रूट्स अपने आप ही स्टेम से निकलनी शुरू हो जाती हैं, जो एक नॉर्मल आप साइन कह सकते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि इसकी जो Cuttings हैं ग्रो करने का ये सही सीज़न चल रहा है और इनको आप नॉर्मल मिट्टी में कहीं पे भी लगा सकते हैं। और इसी के साथ जो हमारा अगला पौधा है वो भी ड्रेसिना की एक वैरायटी है। इसका पूरा मुझे नाम नहीं पता है, अगर आप इसके पत्तों से पहचान सके कौन सा इसका नेम है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे भी दोस्तों क्या हुआ था कि मेरे दोनों पौधे रॉट करने शुरू कर दिए थे, तो मैंने क्या किया, जो नीचे वाला रूट स्टॉक था उनको अलग-अलग करके लगा दिया था और जो ऊपर वाला जो प्लांट था उनको मैंने अलग-अलग करके लगा दिया। और आप देख सकते हो ऊपर वाला जो पौधा है वो भी बहुत अच्छे से रूटिंग कर गया और नीचे वाला रूट स्टॉक जिससे बहुत सारी स्टेम्स आने लग गई हैं, जिससे पता चलता है कि ये पौधा भी चल पड़ा है। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है क्रॉटन। क्रॉटन में भी दोस्तों बहुत सारी वैरायटीज़ आपको नर्सरी में अगर आप जाओगे तो मिल जाएंगी। इसमें बेंगलोरी क्रॉटन, पेट्रा क्रॉटन, बहुत सारी क्रॉटन्स की वैरायटी है जिसको आप लगा सकते हैं घर पर। जो क्रॉटन्स होते हैं ये दोस्तों छोटी कटिंग से ज़्यादातर अच्छे से आसानी से लगाए जा सकते हैं। काफ़ी लोग इनको पत्तों से भी लगाते हैं, पर पत्तों से आपको कोई स्टेम नहीं मिलेगी, सिर्फ उसका पत्ता जो है उसमें जड़ें आएंगी और विद इन सम डेज पत्ता जब मर जाएगा, जैसे सड़ जाएगा, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है एरेंथीमम। एरेंथीमम में दोस्तों बहुत अच्छे जो पत्ते आते हैं, इसमें भी फॉलिएज ग्रोथ के लिए इसको ज़्यादातर जाना जाता है। ये थोड़ा सा कॉस्टली भी ज़रूर आता है, इसीलिए अगर आप इसके नए पौधे बनाना चाहते हो नर्सरी से परचेज़ करने की बजाय आप इसकी छोटी-छोटी Cuttings ले लें, जिसके साथ फ़ायदा क्या होगा, जहाँ से आपने कट लगाया है इसके जो पौधे हैं बहुत ज़्यादा ब्रांचेस भी निकाल देते हैं और साथ में जो हमने कटिंग ली है ये विद इन फिफ्टीन डेज़ रूट करना शुरू कर देगी और आपके पौधे में बहुत बढ़िया तरीके से आसानी से ग्रोथ होनी चालू हो जाएगी। इसलिए जो एरेंथीमम का पौधा है ये भी आपको नर्सरी से लेकर आने की ज़रूरत नहीं है, आप एक पौधा लेकर आएँ और उससे बहुत सारे पौधे घर पर बना सकते हैं। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है मनी प्लांट। मनी प्लांट में दोस्तों आपको पता ही है बहुत आसानी से रूटिंग हो जाती है, क्योंकि इसकी ऑक्सिलरी रूट्स भी बहुत ज़्यादा इसको ग्रो करने के लिए साथ देती हैं।
आप देख सकते हो इसकी हर एक साइड स्टेम के साथ एक छोटी छोटी रूट्स होती हैं जिसको हम ऑक्सिलरी रूट्स कहते हैं। अगर आप इसको मिट्टी में लगाओगे विद इन टेन डेज़ आपको रिजल्ट देखना मिल मिल जाएगा। अगर आपके पौधे मिट्टी में नहीं ग्रो करते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, सिंपली पानी में इसको इसकी जो Cuttings हैं इनको दस दिनों के लिए रख दें और उसके बाद आपको बहुत अच्छा जो अपडेट है मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने बहुत सारी स्टेम्स एक साथ लगाई थी और इसमें बहुत अच्छे से जो रूटिंग है स्टार्ट हो गई है। और आप देख सकते हो इसी के साथ हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है जरबेरा। जरबेरा में दोस्तों Cuttings तो शायद नहीं लगाई जाती हैं, इसका जो क्राउन पार्ट पार्ट होता है इसकी रूट डिवाइडिंग की जाती है। रूट डिवाइडिंग के साथ हम एक पौधे से बहुत सारे पौधे बना सकते हैं। और जो मेरे वाले पौधे हैं थोड़े से येलो भी होने शुरू हो गए थे क्योंकि इनको मैंने बड़े पॉट में शिफ्ट किया था। मॉइस्चर ज़्यादा होने के कारण ये पौधे अच्छे से ग्रो नहीं कर पा रहे थे, इसलिए मैंने इनको छोटे पॉट्स में शिफ्ट करा है। अभी भी आप कर सकते हैं, बस याद रखें इसको ज़्यादा बारिश का पानी ना दें क्योंकि इसके साथ इसको फंगस भी लग सकती है। इनको शेडी एरिया में रख लें और उसके बाद जब इसकी रूटिंग बहुत अच्छे से स्टार्ट हो जाए इनको सेमी शेडेड एरिया में रख दें और सितंबर में जाके ये अपनी जो ब्लूमिंग है स्टार्ट कर देंगे। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है स्कैफलेरा। स्कैफलेरा भी दोस्तों बहुत सारी वैरायटीज़ में आ जाता है। इसकी ड्वार्फ भी आती है वैरायटी, एक होती है इसकी लॉन्ग स्टेम वाली वैरायटी और इसके साथ वेरिएशन और नॉन वेरिएशन बहुत सारी वैरायटीज़ आपको मिल जाएंगी। यहाँ से मैंने दोस्तों इसकी भी कटिंग की थी और उसके बाद बहुत सारी स्टेम्स इसकी देखने को मिल गई हैं। और इसकी छोटी छोटी जो स्टेम्स हैं एज अ सैपलिंग्स हम ग्रो कर सकते हैं। ये भी बीस दिन में रूट कर जाएंगी, बीस पच्चीस दिन ये पौधा ले लेता है रूट करने के लिए। इसलिए जो स्कैफलेरा है ये भी आप कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और हमारा जो अगला पौधा है उसका नाम है अरेका पाम। अरेका पाम में दोस्तों बेटर जो ग्रोथ के लिए आपको मैं ये सजेस्ट करूंगा, इसकी फरवरी में आप रिपॉटिंग कर दें अगर आपका पौधा रूट बाउंड हुआ है। मेरे यहाँ पे जो पौधा ये सूखने लग गया था, उसके बाद मैंने इसकी रिपॉटिंग करके तीन प्लांट्स बना दिए थे और अभी आप देख सकते हो इसकी जो होपफुली जो ग्रीन ग्रोथ है वो स्टार्ट हो गई है। अभी आपको लग रहा होगा कि बहुत कम ग्रीन ग्रोथ है, पर विद इन फिफ्टीन डेज़ आप देखेंगे इसके जो नए पत्ते हैं बहुत ज़्यादा निकलेंगे और ये बहुत बुशी Plant हो जाएगा। इसलिए अरेका पाम उनको भी आप डिवाइड कर सकते हैं। ये दोस्तों कुछ पौधे थे जो मैंने आपको दिखाने थे जो आप बहुत ही आसानी से प्रोपेगेट कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो में बहुत सारे पौधों के बारे में इन्फॉर्मेशन मिली होगी। इसके रिगार्डिंग मेरे पास और भी काफ़ी सारे पौधे हैं जिनकी मैं आपको प्रोपेगेशन के बारे में बताऊंगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। आपका कौन सा पौधा फेवरेट लगा आपको और कौन से पौधे के बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में जानकारी चाहिए उसके लिए आप कमेंट ज़रूर कर सकते हैं, जिसके साथ मैं आपके उसके रिगार्डिंग वीडियो भी बना दूंगा। So thank you for watching and do not forget to subscribe to my YouTube channel and also click the bell icon to get regular updates, and also please tell me in the comment section which video you want in next upload. Thank you so much.